गहलोत का रुख अब सचिन पायलट के खिलाफ नरम पड़ता जा रहा है। क्या आने वाले समय में आलाकमान पायलट दल के विधायकों से समझाइश करने में कामयाब हो पाएगी?
DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees online admission open visit DPS Ajmer dot in.
जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV INDIA. राजस्थान की सियासत में एक नया प्रश्न उठने लगा है और कयास लगाए जा रहे हैं कि अगर राजस्थान में गहलोत सरकार कहीं भी डगमगाई तो सूबे में राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। और अगर ताजा हालातों को देखा जाए तो यह प्रश्न उठना स्वाभाविक है कि क्यों गहलोत का रुख अब सचिन पायलट के खिलाफ नरम पड़ता जा रहा है। क्या आने वाले समय में आलाकमान पायलट दल के विधायकों से समझाइश करने में कामयाब हो पाएगी? क्या आने वाले समय में राजस्थान को कांग्रेस की ओर से मुख्यमंत्री के रूप में नया चेहरा मिलने वाला है? ये तमाम सवाल इस समय चर्चा में शामिल है। देखिए, वर्तमान की स्थितियों को देखकर ही समझना आसान है कि कांग्रेस की हालत अभी प्रदेश में नाजुक है और इसका अंदाजा लगाया जा सकता है वैभव गहलोत और सीपी जोशी की बातचीत के वायरल वीडियो से, जहां वो स्वयं कहते नजर आ रहे हैं कि मामला टफ है बहुत अभी। और इसका अंदाजा इससे भी लगाया जा सकता है कि अब गहलोत सहित उनके समर्थित विधायकों ने पायलट के अपने बयानों में नरम रुख भी अपनाना शुरू कर दिया। आपको पता होगा कि एक कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ashok gehlot ने कहा था कि आप देख सकते हैं बगावत करने वालों का क्या हश्र हुआ है, यदि वे लौटना चाहते हैं तो वे पार्टी हाईकमान के सामने खेद जता सकते हैं, कांग्रेस आला कमान जो भी फैसला लेगा हमें मंजूर होगा। इसमें खास बात यह है कि नाम तो भले गहलोत ने किसी का नहीं लिया, पर यह बात उन्होंने की तो सचिन पायलट के लिए ही है। तो माना जा सकता है कि अब कांग्रेस का आला कमान सचिन पायलट पर केंद्रित हो गया है और उन्हें मनाने की कोशिशों में जुट गया है। और यह होना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि वर्तमान में कांग्रेस आलाकमान किसी भी स्थिति में नहीं चाहेगा कि कर्नाटक और मध्य प्रदेश की तरह उनके हाथ से राजस्थान भी निकल जाए, और इसलिए साम दाम दंड भेद सभी नीतियों का प्रयोग करने से शायद कांग्रेस आलाकमान यहां पीछे नहीं हटे। वहीं दूसरी ओर क्या आने वाले समय में आलाकमान पायलट दल के विधायकों से समझाइश करने में कामयाब हो पाएगी? तो देखने में आता है कि असल में कांग्रेस के कांग्रेस पायलट को मनाने के साथ साथ दूसरी तरफ पायलट दल के बाकी विधायकों से भी संपर्क साधने की कोशिश कर रही है और उनके साथ समझाइश के प्रयास भी जारी है, क्योंकि कांग्रेस आलाकमान को यह चीज समझ में आ गई है कि दिक्कत बस प्रदेश की मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर है, क्योंकि कई बार दिए गए बयानों में पायलट दल के विधायक भी ये बात स्वीकार कर चुके हैं कि हमें नया मुख्यमंत्री चाहिए। 4 अगस्त को हेमाराम चौधरी, वेद प्रकाश सोलंकी तथा इंद्राज गुर्जर ने बयान जारी कर कहा था कि उनकी कांग्रेस संगठन से कोई नाराजगी नहीं है, वह तो पार्टी में रहकर ashok gehlot के नेतृत्व का विरोध कर रहे हैं। विधायकों ने इस बयानों में साफ नजर आता है कि इन सभी विधायकों की आस्था आज भी आला कमान में ही है, पर वो प्रदेश में गहलोत को मुख्यमंत्री के पद पर नहीं देखना चाहते। इसलिए अब आला कमान इन विधायकों से समझाइश कर कोई बीच का रास्ता निकालने की कोशिश कर सकता है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री गहलोत भी बागी विधायकों को रिझाने के लिए प्रयास करते नजर आ रहे हैं। चौदह तारीख के सत्र से पहले सीएम ashok gehlot अपने खेमे के विधायकों को साधने में जुटे हैं, पर खास बात यह है कि इसमें कुछ घोषणाएं उन बागी विधायकों के विधानसभा क्षेत्रों के लिए भी है जो फिलहाल पायलट खेमे में मौजूद हैं। इसमें बयाना विधायक अमर सिंह जाटव, चाकसू के वेद सोलंकी, रमेश मीणा, मुरारी लाल के नाम शामिल हैं। इसके अलावा गहलोत की इन घोषणाओं का फायदा बसपा से कांग्रेस में शामिल हुए विधायकों को भी मिल रहा है। और हम समझ सकते हैं कि राजस्थान की राजनीति का जादूगर अपने नए जादू दिखाकर बागियों को भी साधने की कोशिश करते नजर आ रहे हैं, ताकि सरकार के अपने आंकड़ों को, सरकार को बचाने के अपने आंकड़ों को मजबूती दे सके। वहीं अगर राजस्थान में मुख्यमंत्री के रूप में एक नया चेहरा मिलने पर बात करें तो इस बात का जवाब बागी विधायकों को संतोष करने के लिए किए जाने वाले प्रयासों में शामिल है। कांग्रेस अपने गढ़ को हाथ से नहीं जाने देना चाहती और इसके लिए कुछ भी जतन कर इस गढ़ को वो हाथ में रखना चाहेगी। और बागी विधायकों की बोल भी चुके हैं कि यदि गहलोत को मुख्यमंत्री पद से हटाकर अन्य किसी नेता को मुख्यमंत्री बनाया जाता है तो उनका विरोध खत्म हो जाएगा। यानी मौजूद समय में कांग्रेस के बाकी विधायकों का विवाद सिर्फ ashok gehlot को लेकर है और बीएसपी का रुख बदलने के बाद कांग्रेस आला कमान सकते में आ गया। इसलिए अगर एक संवेदनशील राजनेता के रूप में यदि कांग्रेस हाईकमान ashok gehlot को मुख्यमंत्री पद से हटने को कहता है तो ashok gehlot खुद ही मुख्यमंत्री का पद छोड़ देंगे, क्योंकि गहलोत तभी तक मुख्यमंत्री है जब तक हाईकमान चाहेगा, फिर भले ही गहलोत के पक्ष में कांग्रेस के विधायकों का समर्थन हो। लेकिन सबको पता है कि गहलोत कांग्रेस आलाकमान की इच्छा के बगैर एक मिनट भी सीएम की कुर्सी पर नहीं रह सकते। और वैसे भी इस पूरे प्रकरण में ashok gehlot चूंकि कांग्रेस आलाकमान पर भारी पड़े हैं, उन्होंने इस मामले में पूरी तरह से फ्री हैंड होकर डील किया है और किसी भी तरह से कांग्रेस आलाकमान, गांधी परिवार या कांग्रेस पार्टी नहीं चलने दी। इससे आलाकमान में यह संकेत जाता है कि गहलोत कांग्रेस पर हावी हो रहे हैं और आलाकमान इस बात को मंजूर नहीं कर पाएंगे। खैर, अब देखते हैं कि राजस्थान की राजनीति का ऊंट किस करवट बैठता है।